गुजरात के morbi bridge का इतना बड़ा हादसा हो गया और इन्वेस्टिगेशन के नाम पर सिर्फ और सिर्फ तमाशा हुआ। 25 मिनट तक पांच पुलिस ऑफिसर्स ने जांच की और जांच पूरी भी हो गई और इस जांच में आरोपी बनाया गया बेचारे मेहनत करने वाले लोगों को, जो ऊपर के लोगों की सुनकर काम करते हैं, लेबर्स और सिक्योरिटी गार्ड को। जी हां, पहले morbi bridge का इनॉग्रेशन कवर अप तरीके से कर दिया गया बिना फिटनेस सर्टिफिकेट के, और अब 141 लोगों की जान जाने के बावजूद प्रशासन को शर्म नहीं आ रही है कि इस तरह की जांच की गई। morbi bridge collapse मामले में जिन 9 लोगों को आरोपी बनाया गया है उनमें 2 लेबर्स हैं, 2 सिक्योरिटी गार्ड हैं, 2 टिकट खिड़की पर बैठने वाले लोग शामिल हैं और 2 मैनेजर्स हैं। सबसे बड़ी बात, ओरेवा कंपनी जिसके पास इस ब्रिज का पूरा कॉन्ट्रैक्ट था, जिसने 6 महीने में 2 करोड़ रुपए ऐंठ कर इस ब्रिज को रेनोवेट किया, उस कंपनी के मालिक का नाम तक नहीं लिखा गया और कंपनी का नाम तक नहीं मेंशन किया गया जांच में। सबसे बड़ा लूप होल तो ये सामने आता है कि जो ओरेवा कंपनी है वो कंपनी जानी जाती है बल्ब्स बनाने के लिए, दीवार की घड़ियां बनाने के लिए। अब ये किसी को नहीं पता कि जिस कंपनी की एक्सपर्टीज बल्ब बनाने में है उस कंपनी को ऐसे ब्रिज का काम किसने दिया, उसका टेंडर किसने पास किया। कई और कंपनीज होगी जिन्होंने पहले भी ब्रिजेस बनाए होंगे, उनको सभी को क्रॉस करके इस बल्ब बनाने वाली कंपनी को टेंडर क्यों दिया गया, इस पर जांच नहीं हो रही। और वह कंपनी के जो एमडी हैं जयसुख भाई पटेल, यही वो शख्स है जिन्होंने 26 अक्टूबर को बिना नगर निगम को बताए इस पुल का चुपके से इनॉग्रेशन कर दिया अपनी पोती के हाथों। और इस फंक्शन में नगर निगम के किसी भी अधिकारी को ना बुलाया गया, ना ही नगर निगम को इन्फॉर्म किया गया। दूसरी गलती इस पूरे case में मानी जा सकती है नगर पालिका के सीएमओ की। जब उनके नगर पालिका क्षेत्र में किसी पुल का उद्घाटन हुआ है और वहां पर लोग जा रहे हैं, जिस पुल का फिटनेस सर्टिफिकेट पास नहीं किया गया, जिस पुल के बाकी टेक्निकल इश्यूज को एनओसी नहीं मिली, उस पुल का उद्घाटन किया गया, पब्लिक उस पुल पर जा रही है और नगर निगम सो रहा है। इसमें तीसरे आदमी जिस पर नकेल कसनी थी वो थे morbi के खुद कलेक्टर जीटी पंड्या, जिन्होंने इस पुल के रेनोवेशन का टेंडर बाकी कंस्ट्रक्शन कंपनियों को देने के बजाय ओरेवा बल्ब बनाने वाली कंपनी को दिया। इसके अलावा morbi bridge का एग्रीमेंट भी सामने आया है। ये एग्रीमेंट जो ओरेवा कंपनी के साथ किया गया, इस एग्रीमेंट में पुल की मेंटेनेंस, पुल की जिम्मेदारी, पुल की रख रखाव, इन बातों पर कम ध्यान दिया गया है और मुनाफे पर ज्यादा ध्यान दिया गया है कि किस किस तरह से मुनाफा कमाया जाएगा, कब कब टिकट्स की रेट्स बढ़ाई जाएगी। कह सकते हैं कि इस पुल को लेकर सिर्फ और सिर्फ बहुत बड़ा भ्रष्टाचार हुआ है, बहुत ही मासूम लोगों ने अपनी जान गंवाई और अब इसकी जिम्मेदारी थोपी जा रही है ऐसे लोगों पर जो अपने ऑफिसर्स के इंस्ट्रक्शंस पर काम करते हैं, जिनके पास एक इंस्ट्रक्शन तक देने का पावर नहीं, उनको आरोपी बनाया गया है। बहुत बड़ा लूप होल कार्रवाई के नाम पर किया गया है। पहले पुल को कंस्ट्रक्ट करने में भारी गलतियां की गई और अब इस जांच में भारी गलती की जा रही है। आपको क्या लगता है इस तरीके से morbi हादसे में जिन लोगों ने अपनी जान गंवाई है, उन्हें जस्टिस मिल पाएगा?